हेलो दोस्तो आजके इस वीडियो में हम आपको बताएंगे क्लास 12 यूपी वोट केमेस्ट्री में फर्स्ट चैप्टर बिलयान का जो पार्ट है उसमें एक बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है मोललता मोललता की परिभासा दीजिए आईए बात करते हैं कि मोललता क किसे कहते हैं तो एक किलोग्राम बिलायक में घुले बिले के मोलो की संख्या को मोललता कहते हैं मोललता में एक सर्थ होता है कि जो बिलायक होता है वह एक किलो होना चाहिए और उसमें बिले के मोलो की संख्या को मोललता कहते हैं जैसे कि हम कोई देखिए हम चीत्र के एक केजी माली जी है कि हम एक लीटर पानी ही ले लेते हैं जैसे कि एक लीटर पानी में हम चीनी को मिलाते हैं तो वह बिले हो जाता है चीनी ठीक उसी प्रकार एक केजी बिलायक में बिले के मोलों की संख्या को मोललता कहते हैं देखिए जो मोल है ना केमेश्ट्री में मोल को जो मोल है ना पदार्थ की मात्रा को मोल में मापते हैं जैसे कि किसी पदार्थ को देखिए केजी में मापा गया है ठीक उसी प्रकार यहाँ पर बिले जो है इसे मोल में मापा गया है तो ही का गया है कि 1 kg बिलायक में घुले बिले के मोलों की संख्या को मोललता कहते हैं और देखिए इसका सुत्र है मोललता बराबर बिले के मोल वटे बिलायक का भार kg में क्योंकि सर्थ है एक kg होना चाहिए आईए और आगे देखते हैं तो यह रहा हमारा फाइनली सुत्र कैपिटल M मुललता को कैपिटल M से परदर्शित करते हैं तो कैपिटल M बराबर स्मॉल डबलू अपान M इन्टू कैपिटल डबलू यहाँ पर ग्राम वहाँ पर केजी था तो जब केजी को ग्राम में बदलेंगे तो 1000 का गुड़ा हो जाएगा तो यही हमारा फाइनली सुत्र मिल गया जहां स्मॉल डबलू को विले का भार कैपिटल डबलू को विलायक का भार और स्मॉल M को विले का अडू भार पढ़ेंगे तो यह रहा हमारा फाइनली सुत्र आप इसका स्क्रीन सोट ले लीजिए और उमीद करते हैं कि आपको मूल अलता सवंज में आया होगा मेन रहता है न दोस्तों आप चीत्र के माध्याम से किसी भी परिभासा को समझ सकते हैं चीत्र आप अपने दिमाग में याद रखिएगा आप परिभासा आराम से लिख जाएंगे तो अगले वीडियो में हम बिलेयन के बिलेयन चैप्टर से कोई टॉपिक हम लेकर आएंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब किर दीजे थैंक्स पर वाजिंग इस वीडियो